नमस्कार दोस्तों मैं सिरीश तिवारी ओनलाइन यूटूब चैनल में सभी का सौगत करता हूँ दोस्तों आज मैं आप लोगों को सौर्टिंग के कुछ ट्रिक्स बताने वाला हूँ sortion allebenAY अपने day to day life में यूज करते है sorting आप ascending में भी यूज करते हैं descending में भी यूज करते है questioning according to user use requirement यह user requirement का मतलब क्या हुआ दोस्तों आप मेरा data स्क्रीन पर देख सकते हैं data में मेरे पास company names है हम चाहते हैं company name the ascending में आ जाए चलिए try करते हैं सबसे पहले ascending कैसे आएगा तो मैं इस data को सबसे पहले select कर लेता हूँ selection होने के बाद आप चले जाएंगे data option में और data type में जाने के बाद sort पे click करना है यहां से दोस्तों ध्यान रखना है आपका यह my header options जो है my data headers यह yes होना चाहिए अगर यह option yes नहीं है तो maybe हो सकता है कि आपके यहां पे column ABCD ऐसे आएंगे to prevent that आप इसे already on कर लीजिए on करने के बाद हम चलते हैं company list में और company list में मैंने यहां से ले लिया a to z जैसे ही मैंने a to z कर लिया तो आप देखिए company की list a to z आगे चलिए इसी को एक बार reverse करके देखते हैं वापस से मैंने sort पे click कर दिया company names लिया और इसे मैं z to a कर देता हूँ that is descending orders देखिए अब company की names किसे आगई descending orders में दोस्तों मेरी requirement यह है कि अब मैं data चाहता हूँ लेकिन यह sorting order में देखिए दोस्तों यह न तो ascending है न तो descending है जैसे required वैसे sorting का orders sometime ऐसे होता है कि हम चाहते है customer wise sort करना है sometime हम name wise करना चाहते है तो depends data की requirement कैसी है तो basically इस data पे मेरी जो requirement है वो data इस order में आना चाहिए दोस्तों मैंने कुछ Mumbai के railway stations के नाम लिखे है और मैं चाहता हूँ station wise data sort होना चाहिए पहले विरार फिर वसई फिर बोरिवली ऐसे आने चाहिए तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको इसकी एक custom list बनानी पड़ीगी custom list बनाने के लिए हम data को select कर लेते हैं file में जाएंगे और यहां से option में जाएंगे option में जाने के बाद हम click करते हैं यहां से advance advance में जाने के बाद दोस्तों हम click करते हैं edit custom list edit custom list दोस्तों हाँ यही है वो list जो आपको बनानी है edit custom list में जाने के बाद import करनी है और add कर देना है add करने के बाद आप ok कर देंगे जैसे कि मैं यहां पे list में अल्री एड कर चुका हूँ चाहिए तो मैं इसे डिलीट करके भी आड कर सकता हूँ लेकिन आप ट्राइ करिएगा नहीं आया तो आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरे दियेवे इस इमेल आइडी पे नीचे आपके सामने मेरा वेबसाइड भी रिफलेक कर रहा होगा दोस्तों अब मैं इसे ओके पे क्लिक कर देता हूँ मुझे इसमें चेंजेस नहीं करना है अब हम आ जाते हैं हमारे प्री डिफाइन या यूजर डिफाइन सौर्टिंग और के पास दोस्तों इसमें जाने के लिए सबसे पहले आप अपना डेटा सेलेक कर लीजे डेटा सेलेक करने के बाद हम जाते हैं सौर्ट में और सौर्ट में जने के बाद यहां से क्लिक करते हैं सेल्स एरिया सेल्स एरिया में जने के बाद मैंने क्लिक किया वैल्यूस और वैल्यूस में अब मैं यहां से क्लिक कर देता हूं कस्टम लिस्ट है रिपीट वैल्यू में क्लिक कर देता हू इसाब से आ रहा है चलिए देखते हैं कि ऐसा हुआ क्या जो हमने डिमांड किया था हमने सबसे पहले डिमांड किया था विरार तो आपके लिस्ट में विरार आ गया फिर हमने डिमांड किया था वसई तो आपको वसई आ गया बुरिवली कहा था बुरिवली आ गया अंधिरी कहा था so this is your list तो इस तरह से आप भी अपने list बना सकते हैं और अपने list के इसाब से data को sorting कर सकते हैं दोस्तों अगर इससे related आपके पास कोई queries है या question है तो आप मेरे email id पे अपना data send कर सकते हैं या मुझे आप call भी कर सकते हैं और नीचे मेरी एक website भी मैंने दी है इसके उपर भी जा सकते हैं दोस्तों दोस्तों इसी के साथ आज का ये sorting का session में close करता हूँ जय हिन जय भारत